Yes7news में आपका स्वागत है। मणिपुर में जो घटना हो रही है लगातार तीन महीनों से, सोशल मीडिया के माध्यम से जो देखने को मिला या सुनने को मिला, इसी पे, इसी विषय पे चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं राजद के पूर्व नेशनल सेक्रेटरी एहसान साहब और फिरोज अहमद साहब। स्वागत है सर।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
सर, आपसे एक सवाल रहेगा। मणिपुर में लगातार तीन महीनों से हिंसा हो रही है, औरतों को नंगा करके घुमाया जा रहा है, क्या Indian Forest (Conservation)Act से कोई संबंध है?
Indian Forest (Conservation)Act को समझने के लिए जरूरी है कि पहले आप किसानों के साथ या किसानी से संबंध जो एक्ट आया था, पहले उसको एक बार उस पर रोशनी डालिए तो इसकी पृष्ठभूमि क्या है ये समझ में आएगा। किसान बिल जो आया था वो इस नाम पे आया था कि जो एपीएमसी के जितने केंद्र हैं उस पर अनाज का जो क्रय होता है, जो अनाज बेचा जाता है किसानों द्वारा, उसके ठीक पैरेलल, उसके समानांतर और भी केंद्र जो प्राइवेट कंपनियाँ, जो कॉरपोरेट कंपनियाँ हैं, उनके माध्यम से चलाया जाएगा। असल मुद्दा ये था, सरकार का मंशा ये था कि एपीएमसी को किसी तरह से खत्म करना है, लेकिन सरकार ये नहीं समझ पाई कि हमारा जो मंशा है वो किसान बहुत अच्छी तरह से समझ रहे हैं। किसानों को लगा कि जब पहले से ही एमएसपी के लिए केंद्र बनाए जा चुके हैं, सरकार ने इतना इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया हुआ है, तो ये प्राइवेट केंद्र खोलने की जरूरत क्या है, क्या आवश्यकता है इसकी। तो सरकार ने बताया कि भाई आपके अनाज का एक कंपिटिटिव रेट मिलेगा। तो लोगों ने कहा कि जो रेट एमएसपी हम मांग रहे हैं उससे ज्यादा की कोई अपेक्षा हमको नहीं है, हम जितना मांग रहे हैं वही रेट हमको इसी केंद्रों पे दे दो।
लेकिन सरकार ने इसको अनसुना कर दिया। इसलिए किसानों का जो शक था वो और बढ़ गया। जब उस एक्ट को जब पढ़ा गया तो ये सब खुल के सामने आया कि जो लिमिट दिया गया था, जो भंडारण का जो सीमा पहले से तय किया गया था कि कौन आदमी कितना भंडारण कर सकता है, वो सीमित था। इस कानून को संशोधित किया गया और ये अधिकार दिया गया कि कोई भी व्यक्ति जितना मर्जी चाहे उतना भंडारण कर सकता है। और इसी को लेकर के जो साइलोज बने, जो बड़े-बड़े गोदाम बने, तो ये किसानों का शक और मजबूत होता चला गया इससे। और लोगों ने देखा कि ये जो बड़े-बड़े जो साइलोज जो बन रहे हैं, इसकी क्या जरूरत है। तो लोगों ने ये आपस में चर्चा शुरू किया और लोगों ने ये डिस्कशन करना शुरू कर दिया कि अब सरकार की नीयत ये लग रही है कि भंडारण करेंगे सस्ते दामों पे, या जो एमएसपी है उसमें जो मिनिमम गारंटी है उसको किसी तरह से देके फिर इन अनाज का भंडारण करेंगे और अपने मन मर्जी से अपने मन मुताबिक रेट फिक्स करेंगे, मतलब महंगे दामों पे बेचेंगे। तो जब ये बात समझ में आ गई तो लोगों का जो प्रदर्शन था वो और उग्र हो गया और नतीजा ये हुआ कि लोग करीब 700 से ज्यादा लोग उसमें शहीद हो गए, मर गए। लेकिन एक साल तक सरकार ये समझती रही कि अब किसान थक जाएंगे, अब उठ जाएंगे, लेकिन किसान वहां डटे रहे और आखिर में सरकार को अपना जो एक्ट था, जो कानून था, उसे वापस लेना पड़ा। इसी संदर्भ में इसे भी देखना पड़ेगा कि ये Indian Forest Act, Indian Forest Conservation Act जो बनाया, वो उसका जो आउटलुक जो दिखा रहा है कि हम वन फॉरेस्ट कवरेज का एरिया बढ़ाना चाहते हैं, हम कार्बन उत्सर्जन को रोकना चाहते हैं, पर्यावरण, सामाजिक, आर्थिक व्यवस्था में संतुलन लाना, लाना चाहते हैं, ये गवर्नमेंट बताने के लिए कह रही है। लेकिन हकीकत ये है कि जो संशोधन उसमें हुआ है, वो संशोधन के जब पॉइंट्स को देखते हैं हम, तो ये समझ में आता है कि पहले लाइन ऑफ़ कंट्रोल या लाइन ऑफ़ एक्चुअल कंट्रोल से 10 किलोमीटर 5 किलोमीटर पर बीएसएफ के जवान रहते थे, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स और भी जितने पैरामिलिट्री फोर्सेज रहते थे, लेकिन इस संशोधन से सरकार ने अपने को इस तरह से एम्पावर किया, अधिकृत किया है कि अब वो लाइन ऑफ़ एक्चुअल कंट्रोल या लाइन ऑफ़ कंट्रोल से 100 किलोमीटर भीतर तक वन संपदा को या उस भूमि को अपने हिसाब से जैसे चाहे उसका उपयोग कर सकेगी। तो वहाँ के वनवासियों को, आदिवासियों को ये शक होने लगा है कि ये जो 100 किलोमीटर का जो परिधि बनाया है सरकार ने, तो इसमें जो वन संपदा है, जो खनिज संपदा है, उससे हमको बेदखल करने का ये साजिश है। और ये बहुत हद तक ये दिखता भी है और ये महसूस भी होता है कि जो अधिनियम पहले से बना हुआ है, सारे वन संरक्षण या संवर्धन का सारा काम चल रहा है, उस एरिया में नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में जितने वन संरक्षण में और या आप उनका एरिया देखिएगा, उनकी जो भौगोलिक स्थिति है, वो सारे नॉर्थ ईस्ट के स्टेट 100 किलोमीटर के परिधि में आते हैं। और वहाँ पे जो वन संपदा है, किसी स्टेट में 80 प्रतिशत है, किसी में चौहत्तर है, किसी में पचहत्तर है, किसी में बयासी है, किसी में अठहत्तर है। ये वन का एरिया है वहाँ पे, वो जो आबादी है वहाँ की, उन सब लोगों ने इस चीज को बड़े बेचैनी से महसूस किया है कि ये सब साजिश वन संपदा, खनिज संपदा को हथियाने का ये एक हथियार है।
एहसान साहब, ये रहेगा कि तो नॉर्थ ईस्ट का जो बाकी स्टेट है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
नॉर्थ ईस्ट के बाकी स्टेट्स का जो की जो बात है, अभी देखा सुना होगा आप लोगों ने कि मैतेई के जो लोग उधर मिजोरम में थे या अंदरूनी इलाके में थे, अब उनके खिलाफ जो वहाँ के कुकीज थे, अब वैमनस्य तो फैला दिया सरकार ने, तो उनके खिलाफ उनका प्रदर्शन शुरू हो गया। तो मजबूरन सरकार को उनकी सुरक्षा के लिए अलग से इंतजाम करना पड़ा। बहुत सारे मैतेई को वहाँ से एयर लिफ्ट करवाना पड़ा। उनकी सुरक्षा को लेकर के सरकार को कितने एक्सरसाइज करने पड़े, वहाँ से लोगों को इवैक्यूएट कराना पड़ा, वहाँ से लोगों को हटाना पड़ा।
राहत इंदौरी का एक शेर है, आपने सुना होगा, लगेगी आग तो आएँगे घर कई जद में, यहाँ पर सिर्फ़ हमारा मकान थोड़ी है। बिल्कुल यही बात वहाँ लागू होती है। जब ये आग फैली तो नागालैंड हुआ, मिजोरम हुआ, मेघालय हुआ, अरुणाचल प्रदेश हुआ, ये सब दोनों समुदाय के लोग हैं। कोई कहीं ज़्यादा है, कोई कहीं कम है। तो आपने तो इस दोनों समुदाय को आमने सामने कर दिया ना। तो जो जहाँ कमज़ोर पड़ेगा वो सफ़र करेगा, वो प्रभावित होगा उससे। तो इस तरह से तो पूरा नॉर्थ ईस्टर्न नॉर्थ ईस्ट का जितने स्टेट्स हैं वो सब के सब डिस्टर्ब हो जाएँगे। और ये दिख रहा है, आपको एयरलिफ्ट कराने की क्या ज़रूरत पड़ गई? एयरलिफ्ट कराने का मतलब यह है कि उनको एकदम सुरक्षित वहाँ से इवैक्यूएट नहीं कराया जा सकता है, वो लोग बाहर नहीं जा सकते हैं। तो प्रभाव तो सारे स्टेट पे पड़ेगा। ये बात सिर्फ़ मणिपुर तक सीमित थोड़ी रहेगी, ये बात आगे तक जाएगी। इसके बाद से और भी उधर आपका आप मध्य प्रदेश में ये बात जाएगी। जितने भी आदिवासी लोग हैं जहाँ उनका एक डोमिनेंट पोजीशन है, वहाँ बाकी लोगों के लिए दिक्कत होना है, बिल्कुल इसके लिए तय बात है। तो ये बात सिर्फ़ नॉर्थ ईस्ट स्टेट तक ही सीमित नहीं रहेगी, ये बिल्कुल राष्ट्रीय स्तर पर इसका प्रभाव पड़ने वाला है। और ये बात सरकार को समझ लेना चाहिए। और मैं आपके इस चैनल के माध्यम से सरकार से ये अनुरोध करूँगा कि इस समस्या का समाधान ईमानदारी से और बिल्कुल संवेदनशील होकर इसका कोई हल निकालना चाहिए, नहीं तो ये बात बहुत आगे तक जाएगी। और लोग तो अब ये भी मणिपुर में कह रहे हैं कि हमको एक सेपरेट स्टेट चाहिए, बात तो ये यहाँ तक पहुँच गई है। तो जो हालात बने हैं उसको ठीक से अगर हैंडल नहीं किया गया, अगर ठीक से नहीं निपटा गया, ईमानदारी से संवेदनशीलता दिखाते हुए, तो इसका बहुत बड़ा दुष्परिणाम होगा। इसलिए मैं सरकार से आपके इस चैनल के माध्यम से मैं आग्रह करता हूँ, अनुरोध करता हूँ कि इसको संवेदनशीलता से देखा जाए और ईमानदारी से इस समस्या का समाधान निकाला जाए।
धन्यवाद। मणिपुर हिंसा लगातार जो तीन महीनों से हो रही है और Indian Forest (Conservation)Act जो है, इसको आप किस नज़र से देखते हैं?
देखिए, Indian Forest (Conservation)Act तो अपनी जगह पर है। सबसे बड़ी बात है कि लॉ एंड ऑर्डर क्या है और वहाँ हिंसा क्यों हो रही है। सरकार पूरी तरह से नाकाम है और इसके तहत तो सबसे पहले हमारे जो गृह मंत्री हैं उनको फौरन रिजाइन करना चाहिए, इसलिए कि तीन महीने में भी वो कंट्रोल नहीं कर सके। वहाँ दो समुदाय के लोग आपस में लगातार लड़ रहे हैं और इसका श्रेय जो है सरकार ले रही है। उनका मैटर ये है, अफीम की खेती भी वहां हो रही है, लॉ एंड ऑर्डर है, बीएसएफ वहां मौजूद है, क्या कर रही है वहां पर? अफीम की खेती क्यों हो रही है? टोटल स्मगलिंग वहां पर जुटे हुए हैं, क्यों जुटे हुए हैं? ये सब बहुत सारी चीजें हैं। वहां पर दो लड़कियों को नंगा करके रोड पे घुमाया जा रहा है, उनके प्राइवेट पार्ट्स को पकड़ के खींचा जा रहा है। सरकार क्या कर रही है, पुलिस क्या कर रही है वहां पर? ह-, सैकड़ों लोग मारे गए। स्कूल में घुस करके वहां इंस्टीट्यूट में जो है नाम पूछ पूछ करके कौन किस समुदाय का मारा गया, गोलियां मारी गई और लातों और मुक्कों से औरतों को मारा गया। ये सारी चीजें जो है सोशल मीडिया से सबको, पूरे भारतवासियों को पता चल रही है और सरकार पूरी तरह से वहां नाकाम है। लॉ एंड ऑर्डर नाम की कोई चीज ही नहीं रही वहां पर। तो इसमें सरकार की मंशा सही नहीं है। वो वनवासियों को डिस्टर्ब करना चाहती है, वनों पर अ-, अपने जो उनके खास लोग हैं उनका आधिपत्य कराना चाहती है।
चलिए चलिए आपसे बातें करके अच्छा लगा।
तो अभी हमारी बातें हो रही थी एहसान अहमद साहब से और फिरोज साहब से। मणिपुर स्टेट जैसे घटनाओं पे बातें होती रहेंगी। तब तक दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।